तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बे ऑफ बंगाल में मौजूद भारत के लिए स्ट्रेटेजिकली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट island यानी कि Andaman & Nicobar के बारे में। वैसे तो Andaman and Nicobar 836 island group का समूह है, मगर इसमें से खाली 38 island ग्रुप ही परमानेंटली इनहेबिटेड है, यानी कि जो 38 island है वहीं पर ये लोग रहते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जो लोग है वो एक दूसरे से इंटरडिपेंड करते हैं और Andaman & Nicobar के पास पॉपुलेशन बहुत कम है, तो अगर वो लोग दूर दूर रहेंगे तो शायद वो लोग अच्छे से रह ना पाए, वहाँ पे उनको बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़े। इसीलिए जो पॉपुलेशन रहती है ना वो एक साथ रहती है एक पर्टिकुलर जगह पे। और Andaman & Nicobar में जैसे मैंने बताया कि 836 island आते हैं, यानी कि ये बहुत सारे island हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि सारी की सारी पॉपुलेशन हर island में थोड़ा थोड़ा स्कैटर्ड हो जाएगी, नहीं, जो पॉपुलेशन है वो मेजोरिटी 38 परमानेंटली इनहेबिटेड island में ही रहती है। बाकी जगहों पे कभी कभार वो लोग जाते होंगे या वो कंप्लीटली अनटच्ड है ह्यूमन से अभी तक का। इसके बाद Andaman & Nicobar के अंदर हमें मिलती है भारत की one of the most primitive tribes, यानी कि यहाँ पर वो ट्राइब भी आपको देखने को मिलेंगी जो अभी तक का जो मॉडर्न सिविलाइजेशन है उनसे अनटच्ड है। जैसे कि आपने एक ट्राइब सेंटलीज जनजाति, इनका नाम तो सुना ही होगा। ये भारत ही नहीं पूरी दुनिया की सबसे ज़्यादा अनटच्ड ट्राइब में से एक है, जो भारत के एक सेंटलीज island में रहती है, जहाँ पे ये आए थे करीबन तीस हजार साल पहले। इसके बाद Andaman & Nicobar भारत का एक इकलौता द्वीप समूह है जहाँ पे भारत का एक इकलौता एक्टिव वॉल्केनो मौजूद है, जिसका नाम है बैरन वॉल्केनो। Andaman & Nicobar में सबसे ऊपर आता है नॉर्थ Andaman, और नॉर्थ Andaman के ऊपर एक island है जिसको हम बोलते हैं नारकोंडम island. नॉर्थ Andaman के बाद आता है मिडल Andaman. नॉर्थ Andaman और मिडल Andaman के बीच में है बैरन island, जो कि वॉल्केनो के लिए फेमस है। फिर मिडिल Andaman के नीचे आता है साउथ Andaman, फिर साउथ Andaman के नीचे आता है लिटिल Andaman, और साउथ Andaman और लिटिल Andaman के बीच में है डेक्कन पास। इसके बाद इस द्वीप समूह को हम लोग बोलते हैं Andaman समूह, जो नॉर्थ Andaman से लिटिल Andaman तक है। उसके बाद लिटिल Andaman और nicobar island को जो अलग करता है उसको हम बोलते हैं 10 डिग्री चैनल। इसके बाद जो हमारे पूरे संपूर्ण भारत का जो सबसे दक्षिणी पॉइंट है यानी कि इंदिरा पॉइंट, वो भी यहीं मौजूद है nicobar island में। अगर आपको Andaman & Nicobar आना है तो आप आ सकते हैं एयर या वाटर से, मगर ध्यान रखिए आपको सिर्फ भारत से ही आना पड़ेगा। भारत के अलावा आप किसी और जगह से Andaman & Nicobar में नहीं आ सकते, क्योंकि जो Andaman & Nicobar है वो भारत के लिए स्ट्रेटेजिकली सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट island है। ये भारत को देता है Andaman & Nicobar में एक परमानेंट मिलिट्री और एयर बेस। प्रकृति की गोद में मौजूद एक सुंदर सा island एक बार दुनिया की one of the most devastating tsunami भी देख चुका है। जैसा कि मैं आपको बता दूं, 2004 में आई सुनामी ने भारत के साथ Andaman & Nicobar को भी बहुत ज़्यादा अफेक्ट किया था। तो यहीं पर ही हमको पता लगती है पावर ऑफ नेचर कि इंसान चाहे कितना भी तरक्की क्यों ना कर ले, अगर नेचर उससे नाराज़ है तो इंसान कुछ भी नहीं कर सकता। नेचर विद इन अ सेकेंड इंसान को डिस्ट्रॉय करके रख सकती है। ये एग्जाम्पल था 2004।
की सुनामी का। तो इसके बाद यहाँ से एक दिलचस्प बात ये निकल के आई कि मॉडर्न साइंस जहाँ पे पूरी तरीके से सुनामी को पहचानने में फेल हो गई, वहीं पर ही यहाँ पे मौजूद जो ट्राइब्स है ना, उन ट्राइब ने बहुत पहले ही आने वाली सुनामी को भाप लिया था, जिसके वजह से यहाँ पर रहने वाली ट्राइब्स को बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। है ना कमाल की बात। इसके बाद अठारहवीं शताब्दी से Andaman & Nicobar में मौजूद प्रकृति के खजाने को लूटने के मकसद से ही यूरोपियंस ने यहाँ कब्जा करने की कोशिश चालू कर दी थी। और यही वो जगह है जो सिर्फ प्रकृति के लिए नहीं, यहाँ की आइडेंटिटी हमारे ब्रेव इंडिपेंडेंट सोल्जर्स भी है। जैसा कि हम लोग जानते हैं काला पानी की सज़ा जो यहाँ मिलती थी हमारे सोल्जर्स को, यहीं पर ही मौजूद था 1896 में बना सेल्यूलर जेल, जो दुनिया का अब तक का सबसे ज़्यादा खतरनाक जेल में से एक है। यहाँ पे मिलती थी हमारे वीर जवानों को बहुत ही कठिन यातनाएं। वीर सावरकर जी तो याद होंगे ही ना आपको। मगर आज का Andaman फेमस है अपने अनटच्ड नेचर के लिए और बीचेस के लिए। और Andaman बहुत जल्द भारत की बिगेस्ट टूरिज्म इंडस्ट्री बनने वाला है। मगर टूरिज्म इंडस्ट्री जो सही है भैया, पैसों के लिए वो भी जरूरी है, मगर हमें इस बात का ख्याल रखना पड़ेगा कि जो नेचर और डेवलपमेंट है इन दोनों के बीच में बैलेंस बना रहे। तो आप कब आ रहे हैं Andaman & Nicobar को देखने के लिए, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।